वर्कशीट प्रिंट करना, प्रिंटिंग अ वर्कशीट। इस वीडियो में हम वर्कशीट को प्रिंट करने की विधि से अवगत होंगे। फाइल टैब से बैकस्पेस व्यू में प्रिंट विकल्प पर क्लिक करें या कीबोर्ड पर शॉर्टकट युग्म की कंट्रोल प्लस पी का प्रयोग करें। अब उपयोगकर्ता प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। प्रिंट किए जाने वाले अन्य पेजों का प्रीव्यू देखने के लिए विंडो की सतह पर अगला पेज, नेक्स्ट पेज या पिछला पेज, प्रीवियस पेज पर क्लिक करें। प्रिंट के अंतर्गत प्रिंट की जाने वाले प्रतिलिपि संख्या नंबर ऑफ कॉपीज सिलेक्ट करें। प्रिंटर से प्रिंटर का नाम चुनें। सेटिंग्स में प्रथम ड्रॉप डाउन सूची में तीन विकल्प होते हैं। प्रिंट एक्टिव शीट्स सिर्फ सक्रिय शीट को प्रिंट करने के लिए, प्रिंट सिलेक्शन चयनित शीट को प्रिंट करने के लिए, प्रिंट एंटायर वर्कबुक संपूर्ण वर्कबुक को प्रिंट करने के लिए। टेक्स्ट बॉक्स में पेज नंबर प्रविष्ट करके पेज बता सकते हैं। यदि किसी एक कॉपी में कई पेज हैं तो आप कोलेटेड व अनकोलेटेड कर सकते हैं। उपयोगकर्ता पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन जिसमें अधिक पंक्तियाँ होती है लेकिन बहुत कम कॉलम होते हैं। लैंडस्केप ओरिएंटेशन अधिक कॉलम होते हैं लेकिन बहुत कम पंक्तियाँ होती है का चयन कर सकते हैं। आवश्यकता अनुसार पेपर साइज सिलेक्ट करें। मार्जिन मार्जिन्स ड्रॉप डाउन सूची से पूर्व निर्धारित नॉर्मल, वाइड या नैरो में से किसी एक को सिलेक्ट करें। स्केलिंग ड्रॉप डाउन सूची से fit sheet on one page select करें। सभी प्रकार के बदलाव करने के बाद अंत में प्रिंट निकालने के लिए प्रिंट बटन पर क्लिक करें।